हेलो एवरीवन, कोविड नाइन्टीन के कारण Delhi University open book exam करवा रही है। ये कोई पहली बार नहीं हो रहा है, ये पहले भी हो चुका है। फाइनल ईयर के जो बच्चे थे उनका एग्ज़ाम Open Book Exam के थ्रू ही हुआ और NCWEB के जो थर्ड सेमेस्टर के बच्चे थे उनका भी हो चुका है। पर कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके लिए एग्ज़ाम पहली बार हो रहा है। जैसे जिन लोगों ने 2021 में एडमिशन लिया है उन बच्चों को ये पहली बार एग्ज़ाम देना पड़ रहा है। उनके मन में बहुत सारे सवाल हैं कि इस एग्ज़ाम को किस तरीके से देना है, कैसे फ़ाइल को अपलोड करना है, कैसे पीडीएफ बनाना है, कैसे क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, उसके क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। इन्हीं सारे सवालों का जवाब देने के लिए मैंने वीडियो बनाया है कि आपको किस तरीके से एग्ज़ाम को देना है। अगर आप इसे पसंद करेंगे तो बाकी के सवालों का जवाब भी आपको मिल जाएगा। तो इस एग्ज़ाम को देने के क्या-क्या प्रोसेस हैं। आज Delhi University ने मूक एग्ज़ाम रखा था ताकि बच्चे एक बार रूबरू हो जाएं किस तरीके से एग्ज़ाम को देना है। उसी के रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो तैयार किया है। आप इसको देख करके होप सो समझ जाएंगे कि किस तरीके से आपको एग्ज़ाम में अपेयर होना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मोबाइल से एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आप क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र को खोल लीजिए। इसको खोलने के बाद आप यहाँ पे न्यू टैब लेकर के इसमें आप SOL लिख करके सर्च करिए। उसके बाद SOL की ऑफिशियल वेबसाइट आपको खुल जाएगा। जब SOL की ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे कंटिन्यू टू वेबसाइट करिए और उसके बाद आपको स्टूडेंट डैशबोर्ड मिलेगा। स्टूडेंट डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप अपना SOL का जो रोल नंबर जो आपको आई कार्ड और फीस के रिसिप्ट पे दिया गया है आप उसको फिल कर लें। उसके बाद आप अपना बारकोड फिल करिए। ये आपका आईडी पासवर्ड की तरह काम करता है। और जब आप यहाँ से यहाँ पे आई अपना रोल नंबर और बारकोड दोनों फिल करेंगे उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके सामने आएगा। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिख रहा है। यहाँ पे जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है आप उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको स्टूडेंट पोर्टल खुल जाएगा। यहाँ पे आप अपना रोल नंबर जो एग्जामिनेशन रोल नंबर है वो डालेंगे और उसके बाद जो आपने पासवर्ड बनाया था रजिस्ट्रेशन के दौरान वो पासवर्ड डालेंगे और उसके बाद आप कैप्चा कोड डालिए और डाल करके आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। गलती से यदि आप पासवर्ड भूल रहे हैं या किसी भी किस्म का दिक्कत का सामना हो रहा है तो आप इस पासवर्ड को फॉरगेट भी कर सकते हैं। नीचे आपको फॉरगेट करने का ऑप्शन दिख जाएगा। यदि आप पहली बार कर रहे हैं तो आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे पहले, उसके बाद आप अपना आईडी पासवर्ड यहाँ से जनरेट करेंगे और उसके बाद जब ये खुलेगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। Open book examination mock test है और दूसरा आपको दिखाई देगा जो आपका सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है वो। और यहाँ पे हमने B.A पोल साइंस ऑनर्स के लिए खोला है तो यहाँ पे एक ऑनर्स का ऑप्शन दे रहा है, एक ओपन बुक Mock Test का दे रहा है। तो आप यहाँ पे ट्रायल ले रहे हैं तो आप मॉक के लिए ट्रायल ले रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पे मॉक पे आप क्लिक करेंगे और जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा उस समय एग्ज़ाम का ऑप्शन आ जाएगा यहाँ पे।
जब आप इसको खोलेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पे एग्जामिनेशन सर्च करने का आ रहा है। जब आप इसको लेफ़्ट की तरफ ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ एग्ज़ाम ऑलरेडी हो चुके हैं, जो एग्ज़ाम चल रहा है उसका काउंटडाउन चल रहा है और जो एग्ज़ाम स्टार्ट है उसमें क्लिक here का ऑप्शन आ जाएगा। तो जो एग्ज़ाम स्टार्ट है उसमें क्लिक here का ऑप्शन आ जाएगा और जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है उसका टाइम दिखाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद अगर आपको एग्ज़ाम देना है तो आप जो स्टार्ट हो चुका है उस पर क्लिक करेंगे। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का कुछ इंटरफेस दिखेगा, जहाँ पे कुछ गाइडलाइंस हैं, जैसे कि आपको चार घंटे का टाइम मिल रहा है, एग्ज़ाम में आपको कितना कितने एमबी का फ़ाइल आपको अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम सात एमबी से ज़्यादा पीडीएफ नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा का पीडीएफ होगा तो वो अपलोड नहीं होगा। तो आप पीडीएफ बनाते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो सात एमबी का ही हो। और अगर आपने इंस्ट्रक्शन पढ़ लिया तो लास्ट में इसको एग्री करके सबमिट कर दीजिए। जब आप उसको सबमिट करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सबसे पहले पेज पे ऊपर डाउनलोड पेपर दिखाई दे रहा है, जो कि क्वेश्चन पेपर है आपका। उस पर क्लिक करते ही आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करके सामने आएगा। आप देख सकते हैं डमी क्वेश्चन है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के बाद हम इसके हिसाब से अपने आंसर्स को लिखेंगे और आंसर को लिखने के बाद हम उसका क्या करेंगे, पीडीएफ तैयार करेंगे और पीडीएफ तैयार करके हम उसको अपलोड करेंगे। और कैसे अपलोड करेंगे, यहाँ पे देखिए हर एक क्वेश्चन के लिए अलग अलग अपलोड का ऑप्शन आ रहा है। क्वेश्चन नंबर वन को आप अलग से अपलोड करोगे, क्वेश्चन नंबर टू को आप यहाँ पे अपलोड करोगे, क्वेश्चन नंबर थ्री को आप अपलोड करोगे और हर क्वेश्चन को आप इंडिविजुअल अपलोड करोगे। सारे क्वेश्चन को एक ही में नहीं लिखना है। और जब आप इस क्वेश्चन को अपलोड करेंगे तो यहाँ पे ऐड फाइल का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, उस पर क्लिक करेंगे। जब आप उस ऐड फाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है फाइल खोलिए, फाइल मैनेजर, और आपने जो पीडीएफ बना के सेव कर रखा है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसा कि मैंने अभी कोई पीडीएफ तो बनाया नहीं, जो क्वेश्चन पेपर मैंने डाउनलोड किया था उसी क्वेश्चन पेपर को मैं अपलोड करके आपको एक बार दिखा देता हूँ। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा और जब आप लेफ्ट साइड करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा अपलोड करने का। अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से यहाँ पे वो अपलोड करने का ऑप्शन आता है। तो गाइज़ आप लेफ़्ट करेंगे तो आपको इस तरीके से कुछ दिखाई देगा अपलोड करने के लिए। यहाँ पे स्टार्ट अपलोड आप कर देंगे। जैसे आप पिक्चर फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं फिर उसका स्टार्ट अपलोड का ऑप्शन आता है, इसको अपलोड करिए और ये आपका अपलोड हो जाता है। अपलोड होने के बाद आपको दिखाई दे रहा है एक ऑप्शन दिखा रहा है फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली और फाइल का साइज़ दिखा रहा है। आप उस फाइल में अगर गलती से गलत फाइल अपलोड हो जाता है तो यहाँ पे डिलीट का भी ऑप्शन है, आप डिलीट भी कर सकते हैं और फिर आप दूसरा फाइल भी अपलोड कर सकते हैं। इस तरीके से आप जितने फाइल चाहें, मतलब जितने फाइल का ऑप्शन है आपका आंसर तैयार होता जाए और साथ तो साथ साथ आप उसको अपलोड करते रहें। प्रोसेस करना है, स्टार्ट अपलोड पे जाना है और वो अपलोड हो जाएगा। फाइल सक्सेसफुली अपलोड हो जाए तो इस तरीके से ग्रीन कलर का आपको राइट चेक का निशान आएगा, जिससे आप ये जज कर सकते हैं कि फ़ाइल सही तरीके से अपलोड हो चुका है। साथ के साथ आप अपने हर एक स्टेप का स्क्रीनशॉट लेते रहें। अगर किसी कारण से कोई दिक्कत आएगा तो आप अपने कॉलेज के जो जो ऑफिशियल मेल आईडी है उस पर आप वो स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, एज अ प्रूफ आपके पास रहेगा। अगर कोई दिक्कत आएगा तो उसको संभाल के रखिए।
जब आपका सब कुछ हो जाता है तो आप प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिशन कर सकते हैं। उसके जब आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पे एक बार फिर से आपसे पूछेगा कि आप अपने आंसर को चेक कर लीजिए, कुछ गलती है तो आप उसको दोबारा से मॉडिफाई करके डिलीट करके उसमें मॉडिफाई कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि सब कुछ ओके है तो फिर से आप इसको फाइनल सबमिशन कर सकते हैं। यहाँ पर फाइनल सबमिशन करने के बाद आप जब नीचे जाएंगे, यहाँ पे दिखा रहा है कि आपने दो क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है, तो जितने क्वेश्चन का आंसर देगा वो दिखाएगा। और यहाँ पे आप I agree करके इसको फाइनल सबमिशन कर दीजिए। जैसे ओके करेंगे आपके पास एक मेल आ जाएगा, कंफर्मेशन मेल आ जाएगा कि आपने आंसर अच्छे तरीके से सबमिट कर दिया है और इसी के साथ आपका काम कंप्लीट हो गया। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए। तो यहाँ पे दिखा रहा है कि आपने एक क्वेश्चन का आंसर दिया और दो क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया, तो हम जितने अपलोड करेंगे उतना यहाँ पे दिखा देता है। बस इसी तरीके से आपको एग्ज़ाम देना है।